अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. In this video we will discuss about biology 9th scheme 2022। So students, आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा वो होगा एमसीक्यूज बेस्ड, और आपका जो चैप्टर सेकंड है, second chapter fifth and six, ठीक है, second fifth and six chapter जो होंगे आपके, इनमें से टोटल आपके सिक्स एमसीक्यूज़ होंगे और हर चैप्टर में से टू एमसीक्यूज़ आपके होंगे। और जो रिमेनिंग आपके चैप्टर्स हैं one, three, four, seven, eight, nine, इनमें से आपके रिमेनिंग सिक्स एमसीक्यूज़ होंगे और हर चैप्टर में से वन वन एमसीक्यू होगा। सो नेक्स्ट सेक्शन में आएंगे आपके पास शॉर्ट क्वेश्चंस और उनके थ्री पार्ट्स होंगे, जिसमें से फर्स्ट पार्ट होगा क्वेश्चन नंबर टू और उसमें जो आपके पास चैप्टर होंगे वो होंगे one, two and four. One and four chapter में से आपके सिक्स शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और टू चैप्टर में से आपके टू, ये टोटल जो है एट बनते हैं और आपने फाइव इसमें से अटेम्प्ट करने होंगे। ओके, नेक्स्ट आपके पास जो पार्ट होगा वो क्वेश्चन नंबर थ्री होगा और उसमें जो आपके पास चैप्टर हैं वो थ्री, फाइव और सेवन है। थ्री एंड सेवन में से आपके टोटल फोर शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और फाइव में से भी आपके फोर, तो ये भी टोटल एट शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और आपने फाइव अटेम्प्ट करने होंगे। नेक्स्ट पार्ट में आपके पास होगा क्वेश्चन नंबर फोर और आपके पास जो चैप्टर होंगे वो होंगे सिक्स, एट एंड नाइन। आपके पास जो सिक्स चैप्टर होगा उसमें से थ्री शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और एट और नाइन में से आपके पास फोर शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और जो एक रिमेनिंग होगा वो डेंगू वाले टॉपिक में से आएगा। सो ये भी आपके पास एट शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और आपने फाइव अटेम्प्ट करने होंगे। सो आपने जो है twenty four total short questions में से फिफ्टीन को अटेम्प्ट करना है, जो कि इक्वल होगा आपके मार्क्स थर्टी के। सो शॉर्ट क्वेश्चंस के बाद नेक्स्ट सेक्शन में आपके पास होंगे लॉन्ग क्वेश्चंस, जिसमें से आपका फर्स्ट लॉन्ग होगा क्वेश्चन नंबर फाइव, सेकंड होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स और थर्ड होगा क्वेश्चन नंबर सेवन। आपने जो है any two, uh, long questions attempt करने हैं और जो आपका कॉम्बिनेशन है वो क्वेश्चन नंबर फाइव में first unit and four unit है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में three plus seven unit and question number seven में एट प्लस नाइन यूनिट। आपने कोई से टू अटैम्प्ट करने हैं, मतलब अगर आपने फाइव करना है तो इसके जो भी ए बी पार्ट होंगे वो दोनों आप करेंगे। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स होगा तो उसके भी आप दोनों पार्ट करेंगे। जो थर्ड होगा उसको आप एज ए चॉइस जो है छोड़ सकते हैं। ये जो आपके पास लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे, एक आपके पास होगा फाइव मार्क्स का और एक होगा फोर मार्क्स का। फाइव प्लस फोर आपके पास टोटल नाइन मार्क्स बनेंगे। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स जो होगा वो भी एक फाइव का होगा और दूसरा फोर का होगा, वो भी आपके पास नाइन होंगे। मतलब आपने टोटल जो है एटीन के लॉन्ग अटेम्प्ट करने हैं। सो आपके पास जो टोटल पेपर के मार्क्स होंगे वो अगर देखें तो ट्वेल्व के आपके एमसीक्यूज़ प्लस थर्टी के आपके शॉर्ट प्लस एटीन के आपके लॉन्ग क्वेश्चंस, जो कि टोटल सिक्सटी होते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको और सब्जेक्ट्स की स्कीम चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां से देख लें। For more updates subscribe my channel. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।